तो आज हमारा क्वेश्चन है find the mean of 13, 16.4, 18.8, 9.2 और 15.6 एंड 9 9.8। इनके हमें क्या निकालने, मीन निकालना। मीन हमारा होता क्या है पहले मीन अगर हमें निकालना होगा, मीन जैसे एवरेज निकालने में अर्थमेटिक मीन क्या होता है, जैसे एवरेज होता है। मीन क्या होता है, sum of the observation, sum of observation, observation and number of the, number of the observation. वो कितनी observation, number of observation, sum of the observation का मतलब कितनी ऑब्जर्वेशन है। जैसे यहाँ कितने 1 2 3 4 5 6 है, इन 6 का सम, और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने नंबर है, 1 2 3 4 5 6 है अपॉन 6। तो अगर हम सम करेंगे अब मीन इक्वल टू क्या होता है सम, तो कितना 13 प्लस 16.4 प्लस 18.8 प्लस 9.2 प्लस 15.6, ओके, और प्लस ये 9.8 अपॉन क्या आ जाएगा नंबर ऑफ the observation कितने 1 2 3 4 5 6 अपॉन में 6। अब इन सब का क्या कर दो, सम कर दो। तो हमने इसका सम करके रखा है, आप लोग सम कर लेना। सम इसका आ रहा 82.8 आ रहा अपॉन 6, ठीक है। आप सम कर सकते हैं 13.00, 16.4, 18.8, 9.2, 15.6 और 9.8, इनका सम करना कितना आ रहा है 82.8 आ रहा। अब 6 से इसको डिवाइड कर दो, तो सिंपल है, 6 से क्या कर दो डिवाइड 82.8, तो सिक्स सिक्स वन जा सिक्स, एट में से सिक्स गया टू, ये टू थ्री टू, सिक्स थ्री जा एटीन, ट्वेल्व में से एट गया फोर। अब बीच में पॉइंट आ गया तो पॉइंट ऊपर चला जाएगा और ये 8 यहाँ आ जाएगा। सिक्स एट जा कितना हो जाएगा 48, तो कितना आ रहा मीन फोर, ओ सॉरी 13.8, मीन हमारा आ रहा है कितना आ रहा है 13.8। ओके।